नमस्कार दोस्तों, मैं Umesh Joshi आपका स्वागत करता हूं आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म quality education पर। आज हम ADJECTIVE के कुछ पॉइंट्स पढ़ने वाले हैं, जिनमें आपको ये देखना है कि अगर वो किसी नाउन के बाद में आ जाए तो उनका मीनिंग कुछ और हो जाता है, और अगर वो नाउन के पहले आ जाए तो उनका मीनिंग चेंज हो जाता है। हमको आज केवल ये पढ़ना है। जैसे अपन बात करें, पहले वर्ड की बात करें अगर अपन, तो वो ADJECTIVE कौन सा है आपका? जनरल। कौन सा है? जनरल। आपने इस शब्द को खूब देखा भी होगा। जैसे अपन बात करें तो जनरल के बाद में अगर नाउन आता है तो जनरल का मीनिंग होता है ऑर्डिनरी, ठीक है। लेकिन अगर यही शब्द नाउन के बाद यूज हो जाए तो इसका मतलब हो जाता है हाईएस्ट रैंक। तो ये जो जितने भी एग्जाम्स होते हैं तो वहां ये आपको आराम से उलझा सकते हैं ये शब्द। इसलिए एक स्पेशल सेशन में लेके आया हूं आपके सामने, ताकि आपकी जो ये प्रॉब्लम्स हैं उससे आपको छुटकारा मिल जाए। कैसे? जैसे मान लो ये दे दिया जाए आपका कि there are many questions related to science general in the papers, या एग्जामिनेशन की बात करें अपन, इन द एग्जाम्स, ठीक है। तो अब यहां इसके बाद तो लगा दिया, लेकिन आपको अब ये नहीं देखना है केवल कि भाई कि बाद आ गया तो मीनिंग चेंज हो गया, पहले आ गया तो मीनिंग चेंज हो गया। आपको ये भी देखना है कि ये पहले आना चाहिए या बाद में आना चाहिए। तो अब भाई ऑर्डिनरी का मतलब क्या हो गया? सामान्य। क्या मतलब हो गया यहां पर? सामान्य या साधारण। क्या मतलब हो गया इसका? सामान्य या साधारण। तो अब आपको पता है कि जो साइंस है उसकी कोई रैंक नहीं होती है। आपने खूब सुना भी होगा, general science, general English, general Hindi, ठीक है ना, जनरल एक्टिविटीज। तो ये इसके बाद नहीं आएगा, इसके कहां आएगा? पहले ही आएगा ये जनरल साइंस, ठीक है। तो आपको यहां पर यह देखना पड़ेगा कि इसके पहले यूज करना है या इसके बाद यूज करना है। क्लियर? और हम जैसे बात करें, क्या जनरल english आ गया, और क्या आ गया? जनरल एक्टिविटीज आ गया, ठीक है। तो अगर किसी भी नाउन के पहले जनरल शब्द लग जाता है तो इसका मतलब होता है सामान्य या साधारण, ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ हम बात करें तो ये अगर नाउन के बाद लगता है तो ये हाईएस्ट रैंक शो करता है, और ये शब्द आप खूब यूज भी करते हो, ऐसा नहीं है यूज नहीं करते। जैसे आप लोग एक शब्द यूज करते हो डीजीपी, जो पुलिस का जो सबसे हाईएस्ट रैंक का जो ऑफिसर होता है उसे आप डीजीपी के नाम से जानते हो। अब इसकी फुल फॉर्म की अगर अपन देखें तो क्या हो जाएगा? डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, ठीक है। अब आप खुद देखो ये हाईएस्ट रैंक दिखा रहा है, इसलिए नाउन के बाद में यूज हुआ है, नाउन के पहले ही नहीं हुआ। अगर नाउन के पहले होता तो इसका मतलब होता सामान्य, लेकिन नाउन के बाद में हुआ है तो अगर आपको रैंक दिखानी है हाईएस्ट, तो जो रैंक दिखानी है तो जिस नाउन की रैंक दिखानी है तो उस नाउन के बाद में आपको जनरल यूज करना पड़ेगा। पहले लगा दिया तो सामान्य, बाद में लगा दिया तो विशेष, ध्यान रखना इस चीज का। और देखो आप और भी खूब इसको पढ़ते हो क्या, जैसे post master general, post master general, ठीक है ना, ये भी आप लोग खूब देखते हो, ठीक है ना। अब पोस्ट मास्टर जो है अपने ऑफिस में एक हाईएस्ट रैंक का अधिकारी होता है, ठीक है ना। क्या होता है? हाईएस्ट रैंक का अधिकारी होता है। ऐसा ही आप ये भी शब्द देखते हो गवर्नर जनरल, तो गवर्नर जनरल का मतलब क्या हुआ? एक स्टेट में सबसे हाईएस्ट रैंक का इंसान होता है, ये पोस्ट होती है, ठीक है ना। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि <clears throat> कोई भी अगर आपको पद दिखाना है हाईएस्ट रैंक का, तो उस पद के बाद में क्या लगा दो आप, जनरल लगा दो, ठीक है। तो वो क्या बन जाएगा, उसकी हाईएस्ट रैंक बन जाएगी उसकी। ऐसे ही और देखो अटॉर्नी जनरल, आप जीके पढ़ते हो जो जीके में आपको खूब नाम आता होगा ही, अटॉर्नी जनरल। तो हाईएस्ट रैंक अगर आपको दिखानी है तो जनरल आपको बाद में लगाना पड़ेगा, लेकिन अगर आपको सामान्य चीज दिखानी है तो जनरल कहां लगाना पड़ेगा, आपको पहले लगाना पड़ेगा। क्लियर? तो ये जनरल आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। अब इसके बाद हम और बात करें तो एक शब्द और आता है, कौन सा? इन्वॉल्व। इन्वॉल्व है ना। अब इसका अगर हम अकेले का मीनिंग देखें तो इसका मतलब होता है शामिल। क्या मतलब होता है? शामिल। लेकिन यहां पर भी वही चीज है, नाउन और नाउन के बाद भी आता है ये, नाउन के पहले भी आता है और नाउन के बाद भी आता है। अब नाउन के पहले जब ये आता है तो इसका मतलब होता है क्या? जटिल, कठिन, ठीक है ना। लेकिन जब ये नाउन के बाद में आता है तो इसका मतलब होता है शामिल, मतलब इंक्लूड, ठीक है। अब अगर आपको कोई भी चीज कठिन दिखानी है, जटिल दिखानी है, जैसे जटिल समस्याएँ, तो वहाँ आपको इन्वॉल्व प्रॉब्लम्स करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? Involve problems. लेकिन किसी भी काम में अगर कोई किसी को शामिल दिखाना है तो उस इंसान को, अ, के बाद में फिर आपको इन्वॉल्व का प्रयोग करना पड़ेगा, ठीक है ना। जैसे देखो, I have many problems involved that I can't solve. एक तो ये हो गया, एक हो गया the CBI arrested the involved problem, the involved people in the scam, ठीक है। ऐसे ही I know a involved man in the murder. तो अब आपको केवल इसके मीनिंग पे नहीं जाना है कि इसके पहले आ गया तो इसका मीनिंग ये हो जाएगा, इसके बाद में आ गया तो इसका मीनिंग ये हो जाएगा। हमको यहाँ पर ये भी देखना है कि ये शब्द यहाँ पर यूज सही हुआ है नहीं हुआ। जैसे अब एक बार बताओ कि यहाँ पे I have many problems involve आ गया, तो इन्वॉल्व बाद में आया है तो इसका मतलब आप क्या कहना चाह रहे हो, शामिल, कि मेरे पास समस्याएँ शामिल हैं, तो ऐसा तो होगा ही नहीं, मीनिंग ही नहीं बैठ रहा। तो आपको क्या करना था, यहाँ पे क्या होना चाहिए था, यहाँ पे होना चाहिए था इन्वॉल्व प्रॉब्लम्स। क्या होना चाहिए था, इन्वॉल्व प्रॉब्लम्स होना चाहिए था, ठीक है। ये क्या कह रहा है, the CBI arrested the involved people in the scam, ठीक है ना। तो अब यहाँ इन्वॉल्व को हमने नाउन के पहले लगा दिया, और इन्वॉल्व को अगर हम नाउन के पहले लगाते हैं तो इसका मतलब सीधा सा हो जाएगा कि इसका मीनिंग क्या होगा, जटिल या कठिन, ठीक है। तो यहाँ हम जटिल या कठिन की बात नहीं कर रहे हैं, हम इस स्कैम में शामिल लोगों की बात कर रहे हैं। और स्कैम में शामिल लोगों की अगर बात कर रहे हो आप, तो यहाँ आपको नाउन के बाद इसका प्रयोग करना पड़ेगा। तो ये शब्द क्या हो जाएगा, पीपल इन्वॉल्व।
इन्वॉल्व पीपल नहीं होगा, क्या होगा? पीपल इन्वॉल्व होगा। ठीक है, ऐसे ही हम इसकी बात करें कि I know a involve an involve man in the murder, मैं एक जटिल व्यक्ति को जानता हूं। फिर मर्डर का मतलब क्या हुआ यहां पर? तो आप क्या कहना चाहते हो कि मैं मर्डर में शामिल एक व्यक्ति को जानता हूं, ठीक है ना। तो मर्डर में शामिल और शामिल का मतलब क्या होगा, यहां पे क्या करना पड़ेगा आपको, अ मैन इन्वॉल्व। ठीक है, अब ये देखो सारी जो ये जितने भी आपके ये शब्द हैं आपके, चाहे आप LDC की बात करें, चाहे आप PATWAR की बात करें, चाहे आप स्टेनोग्राफर की बात करें, चाहे कोई से भी CET वगैरह की, चाहे आप टीचर्स की बात करें, तो सभी में ये काम में आने वाले शब्द हैं, सभी में काम में आते हैं ये ADJECTIVE। और अगर बात करें अपने एप्लीकेशन की, तो जो हमारी एप्लीकेशन है उस पर ये निरंतर कंटिन्यूअस ये क्लासेस सारी चलाई गई थी। हाँ, अगर आप देखते हैं तो आपको ये पत-, अ, एहसास होगा कि वास्तव में जो पढ़ाया गया है किसी भी सब्जेक्ट में, चाहे वो english हो चाहे हिंदी हो, तो वहाँ पे सभी में आपको सारी ऐसी चीज़ें बताई गई है बहुत डेप्थ में और कंसेप्ट के साथ। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा कि इन्वॉल्व का मतलब क्या-क्या होता है, जटिल और शामिल होता है। ठीक है ना, अगर पहले आता है तो मीनिंग हो जाता है जटिल और बाद में आता है तो शामिल। ऐसे ही एक शब्द और पूछा जाता है कई बार, कंसर्न। इसका भी हम नाउन के पहले भी यूज करते हैं और नाउन के बाद में भी यूज करते हैं। ऐसी क्लासेस अब आपके english की रेगुलर रहा करेंगी, ठीक है ना, कि, अ, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स डिमांड भी करते हैं कि सर इस टॉपिक पे, अ, एक सेशन बना दो, तो वो काफ़ी दिनों से आ नहीं पाए थे, ठीक है, कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब जो टाइम आया, शायद भगवान ने चाहा होगा कि अब हमको क्लास स्टार्ट करनी चाहिए, तो अब क्लास रोज रहेगी आपकी english की आपके यूट्यूब पर, ठीक है ना। तो वो, अ, कभी किसी, अ, टॉपिक पे आ गई, कभी किसी टॉपिक पे आ गई, ठीक है ना, तो ताकि आपकी जो भी समस्याएं हैं वो सारी समाधान हो सके। कंसर्न अगर नाउन के पहले आता है तो इसका मतलब होता है वरीड, मतलब चिंतित। क्या मतलब होगा? चिंतित। और अगर नाउन के बाद में आता है तो इसका मतलब होगा रिलेटेड, तो ये क्या हो जाएगा? संबंधित। क्या मतलब होगा? संबंधित। अब इसमें भी स्टूडेंट गलती करता है, इसमें से कई बार सवाल पूछे गए हैं, कई एग्जाम्स में पूछे गए हैं, ठीक है ना। जैसे I return home late so my father concern chid me. Chid child का सेकंड फॉर्म है, चाइल्ड का मतलब डांटना, और ये सेकंड फॉर्म हो गई उसकी। और देखो, I could not solve my problem so my friend concern came to me. एक ही हो गया, ठीक है। और सेंटेंस देखिए अपन, he was sick so he went to the concern doctor. Every candidate must obtain 60% marks in the concerned subject. अब यहाँ आप देखो भाई, जैसा मैंने आपको बताया था कि नाउन के पहले अगर कंसर्न आ जाता है तो इसका मतलब चिंतित होता है, और नाउन के बाद में आता है तो इसका मीनिंग क्या हो जाता है, संबंधित होता है। तो अब हमको यहाँ पर देखना पड़ेगा कि जो शब्द आपने यूज तो कर लिए, लेकिन क्या वास्तव में आपने सही शब्द यूज किए हैं क्या? ऐसा तो नहीं है कि आपने चिंतित की जगह संबंधित कर दिया, संबंधित की जगह चिंतित कर दिया, ऐसा तो नहीं है, ऐसा भी तो हो सकता है। तो देखो, आई रिटर्न होम लेट, मैं घर लेट आया, so my father concern chid me, इसलिए मेरे संबंधित पिता ने फटकारा या डांटा। एक बात बताओ, पिता तो एक ही होता है, ऐसा तो होता ही नहीं है कि फटकारने से संबंधित पिता अलग होता हो, प्यार करने से पित-, संबंधित पिता अलग होता हो, ठीक है ना, या कोई राय देने के लिए पिता अलग होता हो, ऐसा थोड़ी होता है, पिता तो एक ही होता है। तो आप क्या कहना चाहते हो कि मेरे चिंतित पिता ने, मेरे वरीड फादर ने क्या किया, मुझे डांटा। तो कंसर्न पहले होना चाहिए था, बाद में नहीं होना चाहिए था।
कंसर्न फादर के पहले होना चाहिए था, ना कि बाद में, क्योंकि बाद में आकर अर्थ का अनर्थ हो गया। ठीक है, दूसरा सेंटेंस देखते हैं अपन। देखो, I could not solve my problem, मैं अपनी समस्या का समाधान नहीं कर पाया। So my friend concern came to me, इसलिए मेरा संबंधित दोस्त मेरे पास आया। तो अब जैसे पिता का, अ, डिपार्टमेंट के हिसाब से पिता नहीं बांटे जा सकते, एक ही पिता होता है, वैसे ही दोस्त भी नहीं बांटे जा सकते। तो क्या कहा, क्या कहना चाह रहे होंगे कि मैं अपनी समस्या समाधान नहीं कर पाया था, इसलिए जो मेरा चिंतित दोस्त था वो मेरे पास आया। संबंधित नहीं, चिंतित दोस्त। अब चिंतित दोस्त आया तो यहां पर भी आपको क्या करना था, कंसर्न फ्रेंड। क्या करना था, कंसर्न फ्रेंड करना था। अब देखो, he was sick so he went to the concern doctor. वो बीमार था इसलिए वो कहां गया था, कंसर्न पहले लगा दिया हमने, और कंसर्न जैसे ही पहले लगाया तो इसका मतलब क्या हो गया, चिंतित। तो डॉक्टर चिंतित क्यों होने लगा, भाई बीमार तुम हो तो जो चिंतित होंगे, जो होंगे वो तुम होंगे, डॉक्टर थोड़ी होगा। तो आप क्या कहना चाह रहे हो कि वो बीमार था इसलिए वो संबंधित डॉक्टर के पास गया। आपको पता है कि अलग-अलग बीमारियों से संबंधित डॉक्टर अलग-अलग होते हैं, तो जो उसको बीमारी थी तो उस बीमारी से संबंधित ही डॉक्टर के पास गया, वो ये कहना चाहता था। तो इसलिए यहां क्या आना चाहिए था, डॉक्टर कंसर्न आना चाहिए था। आजकल देखो राजस्थान के एग्जाम्स में जिस तरह के अपने पेपर बन रहे हैं तो वो साधारण पेपर तो बन रही है, ठीक है ना। हम लोग क्या करते हैं, भाग के टेंस की तरफ चले गए या टेंस में नॉर्मल सेंटेंस पढ़ लिए। अपन टेंस भी देखेंगे, सारे टॉपिक्स देखेंगे अपन कि जहां जो, अ, एडवांस टाइप के जो सवाल पूछे जाते हैं तो वो सवाल किस तरह के पूछे जाते हैं, ठीक है ना, ताकि आपकी जो भी समस्या हो इससे संबंधित वो, अ, खत्म हो। नहीं तो होता क्या है कि बस एक ही सवाल आता है सामने कि सर हम कितना ही पढ़ लें, सवाल तो आते ही नहीं है। क्योंकि आजकल क्या होता है कि हम लोग जो पढ़ते हैं हमारा पढ़ने का तरीका ही ठीक नहीं होता। हम जो पढ़ते हैं, स्टूडेंट्स जो पढ़ते हैं आजकल, वो क्या करते हैं कि जैसे अगर आर्टिकल पढ़ना है तो आर्टिकल, अ, को आर्टिकल ही पढ़ना है, जबकि आप जो, अ, क्लासेज में पढ़ाया हुआ है या ऑफलाइन में जो पढ़ाया हुआ है उसमें जब आप अगर देखो, आपके अगर कोई दोस्त हैं या आप खुद स्टूडेंट हैं जो क्लास ले रहे हैं रेगुलर, तो उनको ये पता लगेगा कि केवल आर्टिकल नहीं, कई बार आर्टिकल के साथ नाउन भी इन्वॉल्व किया जाता है।
ठीक है ना। कई बार वर्ब एग्रीमेंट भी करना पड़ता है। तो कई सारी चीजें हैं जिनको एक साथ वो पूछ, मिला के पूछ लेता है और हम एक ही चीज पे अटके रहते हैं, ठीक है ना। तो पढ़ने का तरीका आपको चेंज करना पड़ेगा। देखो, every candidate must obtain, uh, 60% marks in the concern subject. Subject के पहले हमने कंसर्न लगाया तो इसका मतलब क्या हो गया, चिंतित विषय। तो चिंतित विषय थोड़ी होता है, क्या होता है, संबंधित विषय। क्या कहना चाहता है कि प्रत्येक, अ, कैंडिडेट को संबंधित विषय में 60% मार्क्स लाने जरूरी है, ये लाने पड़ेंगे। तो यहाँ आप संबंधित विषय की बात करना चाह रहे हो तो इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, कंसर्न। तो यहाँ पे क्या आएगा, सब्जेक्ट कंसर्न, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है कि आपको इन शब्दों को बड़े ध्यान से देखना है और ऐसे ही शब्द वो और भी पढ़ते रहेंगे और, और भी जो, आ, आपके जो एडवांस टाइप की जो चीजें आएँगी, ठीक है, तो वहाँ भी हम ये चीज देखते रहेंगे। ऐसे ही और देखें अपन, देखो एक शब्द है कौन सा, प्रेजेंट। प्रेजेंट नाउन, और नाउन के बाद भी क्या आ गया, प्रेजेंट आ गया। नाउन के पहले भी प्रेजेंट लगा दिया और नाउन के बाद भी लगा दिया। तो नाउन के पहले अगर लगाया है तो इसका मतलब है क्या, वर्तमान। अभी समझाऊँगा क्या होता है ये। और ये हो गया क्या, उपस्थित। अब दोनों में रात दिन का अंतर है। जैसे किसी भी कमेटी में 100 मेंबर्स हैं, 100 सदस्य हैं उसमें, ठीक है ना, तो आप क्या कहोगे कि वर्तमान सदस्य हैं वो, प्रेजेंट मेंबर्स। बुलाया गया है सभी को, लेकिन अब वहाँ पर आए हैं 50, तो जो 50 मेंबर्स आए हैं उनको आप मेंबर्स प्रेजेंट कहोगे। क्यों? क्योंकि वो, वो ही वहाँ पर उपस्थित है। अगर आपने उनको प्रेजेंट मेंबर्स कह दिया तो प्रेजेंट मेंबर्स का मतलब तो 100 हो गए, जबकि आप मेंबर्स प्रेजेंट कहना चाहते हो तो इसका मतलब वो क्या हो जाएगा कि जो वहीं पे बैठे हुए हैं वो तो कौन से हैं आपके मेंबर्स प्रेजेंट। ओवरऑल की बात करें तो वो कौन से हो जाएँगे, प्रेजेंट मेंबर्स। जैसे all the present members were invited to the meeting, but a few presented, so the members present voted for this. एक ही सेंटेंस है पूरा का पूरा। अब इसमें आप ये भी देख लेना कि प्रेजेंट यहां पर वर्ब के रूप में भी यूज हुआ है। प्रेजेंट का मतलब उपस्थित होना भी होता है, ये वर्ब भी होती है। नाउन के पहले आ गया, ये ADJECTIVE भी होता है। अब देखो नाउन के पहले आया तो क्या कहा गया कि जितने भी मेंबर्स हैं, वर्तमान जितने भी मेंबर्स हैं सभी को इनवाइट किया गया, लेकिन कुछ ही क्या हुए, उपस्थित हुए। यहां ये वर्ब हो गई, कुछ ही क्या हुए, उपस्थित हुए। इसलिए जो उपस्थित मेंबर्स थे, अब मेंबर्स के बाद में आया है प्रेजेंट, तो इसलिए जो मेंबर्स उपस्थित थे उन्हीं ने क्या किया, वोट किया। तो नाउन के पहले भी आ सकता है, नाउन के बाद भी आ सकता है। नाउन के अगर पहले आता है तो वर्तमान, नाउन के अगर बाद में आता है तो उपस्थित। ठीक है, ये समझ में आ गया होगा आपको। ये सारे के सारे शब्दों को आपको बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा, ध्यान रखना, ठीक है ना, क्योंकि यहां केवल पोजीशन चेंज हो रही है और पोजीशन चेंज होते ही उसका मीनिंग भी चेंज हो जाता है। एक और देखते हैं अपन, देखो इसमें प्रॉपर नाउन और नाउन प्रॉपर। अगर नाउन के पहले प्रॉपर आ जाए तो इसका मतलब होता है उचित या ठीक। क्या हो जाएगा, या तो उचित होगा या फिर क्या होगा, ठीक होगा, ठीक है ना। लेकिन नाउन के बाद में आ गया तो इसका मतलब हो गया ठीक उसी स्थान पर। तो नाउन के बाद में प्रॉपर जब हम यूज करते हैं वो केवल जगह दिखाने के लिए करते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। कैसे देखो, he is sick so he needs treatment proper. एक तो ये हो गया। एक I live in proper Jaipur, ठीक है, तो एक बात बताओ आप कि आप बोलते भी हो खूब क्या कि मैं प्रॉपर जयपुर से हूं, मैं प्रॉपर अजमेर से हूं, मैं प्रॉपर दिल्ली से हूं, ये बहुत बोलते हैं, लेकिन प्रॉपर जयपुर से नहीं, ये गलत बोलते हैं। अगर जगह की हम बात करें तो जगह के साथ तो आपको बाद में करना है इसका यूज, जगह के पहले नहीं होगा, जगह के बाद में होगा, प्रॉपर पहले नहीं हो सकता। ठीक है, इसके बाद में हम बात करें तो यहां जगह की बात हो ही नहीं रही, तो हम यहां पर क्या करेंगे, यहां उचित या ठीक की बात कर रहे हैं तो क्या करोगे, प्रॉपर ट्रीटमेंट। क्या कहना चाहता है कि वो बीमार है इसलिए उसको किसकी जरूरत है, उसको प्रॉपर इलाज की, ठीक है ना, उचित इलाज की जरूरत है, प्रॉपर ट्रीटमेंट की जरूरत है। तो ट्रीटमेंट के बाद में आप यहां पर प्रॉपर यूज नहीं कर सकते हो, लेकिन जगह की हम बात करें तो जगह के बाद में आपको प्रॉपर यूज करना है। तो आपने क्या देखा कि एक ही ADJECTIVE है, वो नाउन के पहले आता है तो मीनिंग कुछ और देता है, नाउन के बाद आता है तो मीनिंग कुछ और देता है। तो हमको केवल मीनिंग ही नहीं निकालना, हमको साथ साथ में यह भी देखना है कि जो ये शब्द है ये सही ढंग से यूज हुआ है या नहीं हुआ। क्योंकि आजकल जिस प्रकार के पेपर आ रहे हैं, जिस प्रकार के एग्जाम्स हो रहे हैं, ठीक है ना, तो उसमें आप आराम से फंस सकते हो अगर आपने इन पे ध्यान नहीं दिया तो। और भी हमारी जो क्लास है वो रेगुलर रहेगी, कभी किसी टॉपिक की बात करेंगे, कभी किसी टॉपिक की बात करेंगे, जहां स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है उन्हें बात करेंगे। और रही बात ये सूचना जो आपके लिए क्या कि जो LDC या स्टेनोग्राफर या CET, इनके सारे कोर्स, कोर्सेज, अ, हमारे एप्लीकेशन पर लॉन्च हो चुके हैं quality education पे, ठीक है ना। तो वहां आप जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप जुड़ सकते हो। इसके बाद अपन मिलेंगे नेक्स्ट सेक्शन में नए टॉपिक के साथ, नई एनर्जी के साथ। Thank you दोस्तों।